solenoid valve है या कॉइल है, अगर इसको हम लोग नहीं लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, जो हमारा HVAC system है या chiller सिस्टम है या package AC है या स्प्लिट AC है, कोई से भी AC जहाँ भी यूज़ हो रहा है, अगर हम नहीं लगाएंगे तो उसमें क्या होगा, चलेगा या नहीं चलेगा, उसमें क्या प्रॉब्लम आएगी, किन वजहों से इसको लगाया जाता है, इसका क्या कारण होता है, कितने वोल्ट पे ऑपरेट होता है और कैसे ऑपरेट होता है, बहुत सारे भाई हमारे ये जानना चाहते हैं। मैं इसलिए आप लोगों के लिए आज ये ख़ास वीडियो लेकर आया हूँ। और जो भाई हमारे जो training ले रहे हैं या जो काम सीख रहे हैं या जो साइट पे काम कर रहे हैं या जो interview के लिए जाते हैं, उन सब के लिए ये वीडियो बहुत ही काम की होने वाली है। इसलिए आप लोग वीडियो बिल्कुल लास्ट तक देखें, स्किप ना करें। वीडियो अगर अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन पे क्लिक करके ऑल पे सेलेक्ट करते हैं। अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, क्या पता उन्हें भी ज़रूरत हो। और एक और रिक्वेस्ट है कि आप लोग जहां तक हो सके मेरे वीडियो को वायरल करें, ट्रेंडिंग पे लेके जाएं, अपने फेसबुक पे मेरे वीडियो का लिंक शेयर करें, व्हाट्सएप पे करें, यूट्यूब पे भी करें, जहाँ भी सोशल प्लेटफॉर्म है वहाँ पे आप लोग करें, ताकि इस चैनल का सपोर्ट हो, ताकि मैं आप लोगों के लिए और अच्छे अच्छे जो कंटेंट है, वीडियोस है आप लोगों के लिए टेक्निकल, वो लाता रहूँ। तो चलिए देर ना करते हुए शुरू करता हूँ। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, ये जो हमारा chiller है, ये आप लोग देख रहे हैं, ये chiller है, ये यॉर्क का chiller है और air cooled chiller है। Chiller कई तरह के होते हैं, वाटर कूल्ड chiller भी होता है और किसी किसी HVAC system में, पैकेज यूनिट में, बहुत सारी जगहों में ये लगा हुआ होता है। तो आप लोगों को मैं सबसे पहले बता दूं कि ये जो solenoid coil है या solenoid valve है, ये अक्सर जो refrigeration cycle में जब भी आप देखेंगे तो ये लिक्विड लाइन में लगा हुआ होता है, इसको लिक्विड लाइन बोला जाता है। यहाँ पे फिल्टर ड्रायर है, फिल्टर ड्रायर के बाद और compressor में होता है लोडिंग अनलोडिंग के लिए कॉइल यूज़ किया जाता है। ये जो solenoid coil है वो compressor में यूज़ किया जाता है लोडिंग अनलोडिंग के लिए। उस पर मैं, बहुत सारे भाई मेरे वेट कर रहे हैं वीडियो बनाने के लिए, मैं लोडिंग अनलोडिंग का बनाऊंगा, असल में कोई compressor उस हिसाब का मैं खोल दूँ तो आप लोगों के लिए वीडियो उसके लिए बना दूंगा। तो ये जो लिक्विड लाइन में जो हम लोग लगाते हैं, तो लिक्विड लाइन में लगाने का कारण क्या है, क्यों लगाया जाता है? जो कारण होता है मेन लगाने का, वो यही होता है कि जब आपका सिस्टम टर्न ऑफ होगा, शट डाउन होगा, आप लोग बंद करेंगे, ये क्या करता है, यहाँ से बंद कर देता है गैस के लाइन। कई बार हम लोगों को ये आसानी होती है कि जब सिस्टम ऑफ होता है तो वहाँ से वो वाल्व बंद हो जाता है और गैस रुक जाता है और यहाँ से हम लोग बंद कर देते हैं। उसके बाद फिल्टर ड्रायर चेंज कर लेते हैं, ये भी इसमें फ़ायदा होता है। दूसरा ये कि कई सारे chiller में अलग अलग सिस्टम से उसका सिस्टम होता है, तो इसमें क्या होता है कि जब chiller बंद होता है तो ये क्या करता है, पंप डाउन साथ के साथ कर देता है। जो 30% गैस है वो compressor में रह जाता है और बाकी गैस कंडेंसर पर चढ़ जाता है। तो ये पंप डाउन साथ साथ पंप डाउन का भी काम कर देता है, क्योंकि आप लोग जानते हैं जो डिस्चार्ज में अगर एक बार गैस चढ़ने के बाद वापस नहीं आता है गैस पिस्टन वाले compressor में, तो इसलिए इसका पंप डाउन भी हो जाता है, थोड़ी बहुत गैस रह जाती है compressor के अंदर में। और ये जब मैंने जैसा बताया चलेगा, जब compressor चालू होगा तो उस टाइम ये ऑन होता है और जब compressor ऑफ होगा तो ये ऑफ होता है। अब इसका कनेक्शन, बहुत सारी चीज़ें मैंने आपको बताई थी, वो सब बताता हूँ। कनेक्शन जो होता है इसका 110 वोल्ट का भी होता है, 24 वोल्ट का भी होता है और 220 वोल्ट का भी होता है, 220 वोल्ट का भी होता है। तो जिस हिसाब से कंपनी जो इसका डिज़ाइन करती है उतने वोल्ट के इसमें वो लगाती है। तो अभी जो ये हमारे सामने लगा हुआ है ये 220 वोल्ट का है, 220 वोल्ट का है। तो ये ऑपरेट कैसे होता है? ऑपरेट जो होगा वो हर किसी chiller में, हर किसी HVAC system में अलग अलग तरीके से ऑपरेट होता है। इसमें क्या है, एक एडिशनल PCB लगा हुआ है compressor के टर्मिनल बॉक्स पे, और यहीं से लोडिंग अनलोडिंग और लिक्विड सोलेनॉइड जो कॉइल है ये भी ऑपरेट होता है। तो जब compressor चालू होगा तो इसको ये ऑन कर देगा यहाँ से। और जो दूसरा मॉडल है यॉर्क का, उसमें क्या होता है कि जो हमारा रिले बोर्ड है उधर से ये ऑपरेट होता है। तो आप लोग समझ गए होंगे कि ऑपरेट कैसे होता है। अभी मैं इसका बात करता हूँ कि इसके अंदर कौन से पार्ट्स हैं। interview में अक्सर पूछ लेते हैं। सोलेनॉइड जो वाल्व है वो एक अलग चीज़ है और जो कॉइल है वो अलग है। तो आप लोगों को मैं बता दूं कि ये जो solenoid valve है ये नीचे वाले को अक्सर बुलाया जाता है और जो कॉइल है वो ये है। रोटर के पास जो आप लोग जानते होंगे कि किसी भी मोटर में जो होता है, कोई फैन मोटर वगैरह, तो उसके अंदर वाइंडिंग के अंदर जो रोटर होता है वो एरिया मैग्नेटिक होने लग जाता है जब वो एनर्जाइज होता है, चलता है। तो इसी तरीके से ये जो हमारा कॉइल है ये जब ऑपरेट होता है, जब ये चलता है, ये एनर्जाइज हो जाता है, अंदर मैग्नेट बना लेता है। तो उसमें क्या करते हैं, इसके नीचे जो है इसका जो मैकेनिज्म है उसको क्या करता है, ये शक कर लेता है, ऊपर की तरफ ऐसे खींच लेता है, तो वाल्व ओपन हो जाता है और बाद में फिर उस तरीके से इसको क्लोज कर देता है। तो ऐसे ये फंक्शन करते हैं solenoid valve और solenoid coil. और अगर आप लोगों को ये चेंज करना है, ये भी इजीली हो जाता है। इसके लिए कुछ नहीं करना है, आप लोगों को सबसे पहले इसका कनेक्शन चेक करना है कि इसका कनेक्शन किधर से आ रहा है।
कई बार क्या होता है कि ये compressor के अंदर से इसके वायर आते हैं, कई बार क्या होता है कि पैनल से, जो कंट्रोल पैनल है वहाँ से इसके वायर आते हैं। तो आप लोगों को वेरीफाई करना है और कॉइल चेक करना बहुत ईजी है। क्लैम्प मीटर से आप लोग चेक कर सकते हैं, उसमें ओम्स दिखा देगा कि कॉइल इसका ठीक है कि नहीं है। और मैनुअली भी आप लोग इसको क्या करेंगे, निकाल के और अंदर अगर पेचकस इसका रब करेंगे, स्क्रू ड्राइवर चालू होने के बाद डायरेक्ट अगर इसको वोल्ट देंगे जितने वोल्ट का है ये, और इसके अंदर टेस्टर या स्क्रू ड्राइवर रखेंगे तो मैग्नेट पकड़ेगा, तो इसका मतलब ये सही है। इस तरीके से आप लोग इसको चेक भी कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छे तरीके से समझ में आई होगी। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन पर क्लिक करके उस पर सेलेक्ट कर दें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। और अगर कुछ आप लोगों को कुछ ऐसा क्वेश्चन है जो आप लोग जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। मैं कोशिश करता हूं आप लोगों के कमेंट पे वीडियो बनाने के लिए। चलिए दोस्तों, जल्दी मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much for watching my video. Bye bye.